हेलो फ्रेंट्स वेलकम तो डिजिटल लर्निंग वार्स अगेन मैं हूँ अर्विन चोधरी और आप देख रहे हैं जावा सीरीज और आज हम एक प्राइम नंबर सीरीज का प्रोग्राम बनाएंगे सबसे पहले हम देखेंगे प्राइम नंबर क्या होता है प्राइम नंबर एक ऐसा नंबर होता है जो खुद से डिविजिबल होता है तो यहां पर हम क्या करेंगे एक प्राइम नंबर की सीरीज क्रिएट करेंगे तो प्रोग्राम तो हम एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट करते ह और इस project का हम नाम देते हैं और प्राइम देन इस क्लास के अंदर हम क्या करेंगे अपनी में में डेंगे तो यहां पर में में जाने पॉलिक एस्टैक्टिक वाइन में string argument अब हम क्या कर रहे हैं आपर हमें user से वेल्यू लेनी हें मतलब आप कितने नमबर तक अपनी प्राइम number की series को प्रिंट करवाने चाहते हैं तो यहां पर हम user से क्या लेंगे नमबर तो यहां पर नमबर्स प्रिंट करवाने के लिए हैं सबसे पहले सबसे पहले यहां पर एक में काउंट ले लेता हूं इंटिजर देन यहां पर हम क्या लेंगे यूजर से वैल्यू लेने के लिए हम क्या लेंगे बफर रीडर क्लास लेंगे का यूज करेंगे यहां पर हम लेंगे बफर रीडर भी आर new bubber reader then is bubber reader में हम क्या लेंगे input stream का object यहाँ पर input stream reader और चुकि हम यहाँ पर keyboard से values ले रहे हैं तो system.in then हम क्या करेंगे यहाँ पर user से print करवाएंगे system.out.println println how many number means हम कितने number की how many number means कितने number की series print करवाना चाहते हैं then यहाँ पर हम क्या लेंगे integer n लेंगे request to integer dot parse integer और इसमें हम क्या पास करेंगे अपना br.readline अब यहाँ पर हम क्या करते हैं इसको eight throws कर देते हैं अब हम क्या आते एक लूप लेंगे और इस लूप के अंदर हम लेंगे integer i equals to zero means यह zero sorry हम यहाँ पर one से लेना हमें और i कहां तक जाएगा हमारा n तक क्योंकि हमें n नमबर तक की series प्रेंट करवानी then i plus plus then यहाँ पर हम count को निशलाइस करेंगे count equals to zero then यहाँ पर हम एक अगें inner loop लेंगे for loop integer j equals to two से start होगा then j कहां तक जाएगा i तक then j plus plus अब हम क्या करेंगे if i divisal sorry i module j equals to equals to zero means यह क्या होगा हमारा prime number तो हम क्या prime number को किसमें ले लेंगे counter में plus plus कर देंगे हमारे counter को जैसे हमें prime number मिलेगा यहाँ पर हमने क्या किया हमने क्या किया 1 से n तक प्रिंट कर वा लिया means 1,2,3 हमने यहाँ पर एक loop ले लिया और इस loop के थूरू चलो हमें आइब इसको आगे समझ लेंगे में पहले पूरा program बना ले तेंगे न क्या करेंगे हम यहाँ पर break break ले ले लेतें जैनन हम इसके बाहर आएंगे loop के बाहर कि इफ काउन इक्वास्ट टू जीरो देन क्या करें हमारा यहां पर मैं कॉपी पेस्ट कर लेता हूं प्रिंट यहां पर हम क्या इनको प्रिंट कर वा लेते हैं आई अब यहां पर हम सबसे पहले प्रोग्राम को समझते है इस प्रोग्राम में हुआ किया में सब случае हम लें May की रुप हमने करें शहीं कुछा में नर्लाड़य अदर डाले हैं और लूसे करें ने सुछ मैं सिध्र्तार बैर ओर में यह यह व्राइड अरहन आप लुप्रींचनी सब्च करें सबसे और अब इसको क्या वोटे है मोडिल मींस अगर डिवाइड करने पर जीरो मिला मींस क्या होगा कि यह क्या होगा प्राइम नंबर होगा तो उस प्राइम नंबर को हमने कहा किया काउंटर में एड कर दिया और हमने क्या किया next हम यहां पर follow if हमारे अगर counter 0 मिलता है means हमने क्या किया यहां पर print कर वाली उसी रिजम अब हम क्या करते हैं इस program को run करते हैं अब यहां पर हम डालते मैं डालता हूं 10 स्वारी थोर सा यहां कुछ मिश्टे हुरा आए थिंग if i div by j then counter plus plus then break ok शायद कुछ मिश्टे को रहा है एक बार फिर से देख लेते हैं मैं डाल लेता हूं 4 तक जायद इस program में थोड़ा सा कहीं मिश्टेक है मैं सबसे पहले इसको चेक कर लेता हूं then फिर हम आगे बढ़ते हैं तो तब तक के लिए बाई बाई